आज कल सोशल मीडिया एक ऐसी चीज बन गई है जिसकी जरुरत हर उम्र के इंसानों को है फिर चाहे वो बच्चे हो जवान हो या बुढ़े इंसान सोशल मीडिया से सबसे ज़ादा बच्चे प्रभावित हो रहा है ऐसे में अब बच्चों के इंटरनेट चलाने पर बैन लगा दिया गया है किस देश में बच्चों के इंटरनेट चलाने पर लगा है बैन और क्या है इसके पीछे की वज़ा पूरी खबर जाने के लिए देखे रिपोर्ट बच्चों में लगतार सोशल मिडिया के बढ़ते इस्तमाल और इससे जुड़े अपराद को लेकर अमेरिका ने एक नया कदम उठाया है बतादी कि अमेरिका के फ्लारिडा में 14 साल तक बच्चों के लिए इंटरनेट बैन कर दिया गया है बतादी कि वीटिये जनवरी 24 में अमेरिकी संसद में बच्चों के इंटरनेट अकाउंट पर बैन लगाने के लिए बिलपास किया गया था वहीं अब 25 मार्च को फ्लारिडा के गवर्नर रॉन डिसेंटिस ने इस कानून पर हस्ताक्षिड किया है गानोन के तहट 14 से 15 साल के बच्चों को सोशल मीडिया का इस्तमाल करने के लिए पेरिंट्स की आनुमती की ज़रुरत होगी फोब्स की रिपॉर्ट के मताबग यह फैसला सोशल मेड़िया के जर्य बच्चों में में उन्टल हेल्थ से जुड़े रिस्क से बचाने के लिये लिया गया है रिपॉर्ट के मताबग एक जनवरी दोहज़र पच्चेस को यह कानून बन जाएगा और इसके बाद सोशल मेडिया प्लैटफॉर्म को अंडरेज बच्चों के लिए बैन कर दिया जाएगा इसको लेकर गवर्नर डिसेंटिस ने कहा सोशल मेडिया से बच्चों को कई तरह के नुकसान पहुँचते हैं इस कदम से पैरेंट्स भी अपने बच्चों को सुरक्षा दिला पाएंगे वैसे तो इस बिल में किसी प्लैटफॉर्म का नाम नहीं लिया गया है लेकिन इसमें आटो प्लै विडियो, लाइव स्ट्रेमिंग और मैट्रिक्स जैसे सोशल मेडिया प्लैटफॉर्म की बात कही गई है बताती कि जनवरी 2024 में अमेरिकी सदन में इस विध्यक को पक्ष में 106 वोट पड़े थे इस कानून को लेकर कई डेमोक्रेट ने रिपब्लिकन को समर्थन भी दिया था समर्थकों ने तर्क दिया था कि इंटरनीट मीडिया बच्चों को कई ऐसे चीजों के संपर्क मिला आता है जिससे उनमें डेप्रेशन, आत्मध्या और नश्यकिलत जैसी परिशानिया हो सकती है वैसे इस खबर को लेकर और क्या लगता है आपको कि क्या भारत में भी छोटी बच्चों के लिए इंटरनीट या सोशल मीडिया एकाउंट्स बैंड करते ना चाहिए इस खबर पर आपकी अपनी क्या राए है हमें अपनी राए कॉमेंट करके जरूर बताएं झाल झाल